subscribe करें अपने YouTube channel learn about medicine को और बेल आइकन दबाएं लेटेस्ट नोटिफिकेशन पाने के लिए।
स्वागत है दोस्तों एक बार फिर से आपके अपने YouTube channel learn about medicine में, जहां आप पाते दवाइयों के बारे में संपूर्ण जानकारी। Injection Avil, injection dexamethasone, ये दोनों ही उन इंजेक्शन के नाम हैं जिनको लगभग सभी व्यक्ति जानते हैं, चाहे वो आरएमपी हो, एमबीबीएस डॉक्टर हो, फार्मासिस्ट हो, नर्सिंग स्टाफ हो या कोई आम आदमी हो जो दवाइयों की थोड़ी बहुत नॉलेज रखता हो। इन दोनों के लिए सेपरेटली मैंने वीडियो बनाया है जो इस वीडियो के खत्म होने पर आपको एंड स्क्रीन पर दिख जाएंगे। यहाँ हम पहले जानेंगे इन दोनों ही इंजेक्शन को मिक्स करके किन किन कंडीशन में लगाया जाता है, कौन सी इमरजेंसी कंडीशन और कौन सी सामान्य कंडीशन होती है, इन इंजेक्शन को कितनी कितनी मात्रा में मिलाया जाता है। साथ ही हम जानेंगे इन इंजेक्शन को लगाने की रूट कौन सी होती है, किस तरह से लगाया जाता है और कई अन्य महत्वपूर्ण बातें। ये सभी जानने के लिए वीडियो को अंत तक देखें। साथ ही मेरे चैनल पर पहली बार है, वीडियो पहली बार देख रहे हैं तो चैनल को subscribe करने के साथ वीडियो को Like और share करना नहीं भूलें। मैं हूं आपका दोस्त मोहित और आप देख रहे हैं अपना YouTube channel learn about medicine. चलिए आज फिर कुछ नया सीखते हैं। हेलो फ्रेंड्स, नमस्ते दोस्तों। Avil injection जिसका कॉम्पोजिशन फेनिरामाइन मेलिएट है, यह एक एंटी एलर्जिक दवा है। साथ ही जो dexona injection है इसका कॉम्पोजिशन डेक्सामेथासोन है, जो एक स्टेरॉइड दवा है। इन दोनों इंजेक्शन को मिक्स करके सामान्य तौर पर इमरजेंसी कंडीशन पर जो सामान्य कंडीशन उस समय लगाया जाता है, किन किन कंडीशन में लगाया जाता है उसके बारे में हम जान लेते हैं। इमरजेंसी कंडीशन में यदि किसी व्यक्ति को स्किन एलर्जिक रिएक्शन हो गई हो, जिस कारण से उस स्किन पर रेडनेस हो गया हो, सूजन आ गई हो, बहुत ज़्यादा खुजली चल रही हो, जलन वहाँ पे हो रही हो, ब्लिस्टर फफोले हो जाना, साथ ही छोटे छोटे दाने हो जाना, यदि ऐसी कंडीशन हुई हो तो ये दोनों ही इंजेक्शन मिक्स करके पेशेंट को लगाए जाते हैं। इसके अलावा जो दूसरी कंडीशन है वो किसी प्रकार की medicine से हाइपर सेंसिटिविटी रिएक्शन हो जाती है, जिसके लक्षण भी ये सभी है, उस समय में भी यह इंजेक्शन लगाया जाता है। साथ ही किसी पेशेंट के चेहरे पर सूजन आ सकती है, नाक और कान में जलन महसूस उसको हो सकती है। अगला जो यूज़ है, यदि किसी व्यक्ति को केमिकल के टच में आने के कारण, केमिकल के संपर्क में आने के कारण ये सभी समस्या हुई है, तब भी इमरजेंसी के रूप में इसका प्रयोग लिया जाता है। साथ ही किसी पेशेंट को मधुमक्खी, चींटी, मकड़ी या किसी भी छोटे जहरीले कीड़े ने काट लिया और जिस कारण से उसकी स्किन पर फफोले हो गए, ब्लिस्टर हो गए हों, तब भी यह इंजेक्शन पेशेंट को दिया जाता है और इंस्टेंट उस पेशेंट को फ़ायदा मिलता है। और सामान्य जो कंडीशन है उसमें हम बात कर लेते हैं तो सामान्य तौर पर इस इंजेक्शन को किसी व्यक्ति को अगर श्वास लेने में दिक्कत आ रही हो, श्वास में कंजेशन हो रहा हो, लंग्स में कंजेशन हो, जैसे अस्थमा का कोई पेशेंट है, सीओपीडी का कोई पेशेंट है, तो उन्हें ये इंजेक्शन दिया जाता है। अगर सामान्य कंडीशन की बात करें तो यदि किसी व्यक्ति को श्वास लेने में दिक्कत हो, ब्रीथिंग में प्रॉब्लम हो रही हो, श्वास फूल रही हो, तब ये इंजेक्शन लगाया जाता है। किसी अस्थमा के पेशेंट को लगाया जा सकता है, सीओपीडी के पेशेंट को लगाया जा सकता है। साथ ही किसी पेशेंट को सूखी खांसी लंबे समय से चल रही हो या किसी प्रकार का फंगल इन्फेक्शन हो जिसमें ज़्यादा स्वेलिंग हो रही हो, खुजली ज़्यादा चल रही हो, तब भी ये इंजेक्शन इन कंडीशन में लगाया जाता है। और हो सकता है इन कंडीशन के अलावा डॉक्टर अपने एक्सपीरियंस के अनुसार किसी अन्य कंडीशन में भी इसका प्रयोग लें। अगर बात करें इन दोनों ही इंजेक्शन को कितनी कितनी मात्रा में मिलाए जाते हैं, तो अगर एडल्ट के लिए बात करें तो avil injection जो दो एम एल का आता है उसमें बारह बाईस पॉइंट पचहत्तर मिलीग्राम फेनरामाइन मेलिएट होता है, और जो डेक्सामेथासोन है वो भी दो एम एल का एम्पूल आता है उसमें चार मिलीग्राम डेक्सामेथासोन होता है। जब एडल्ट को इंजेक्शन लगाया जाता है तो दोनों ही इंजेक्शन दो दो एम एल के जो एम्पूल है एक syringe में मिक्स किए जाते हैं, टोटल फोर एम एल हो जाते हैं। और अगर छोटे बच्चे की या 18 साल से कम उम्र के बच्चे की बात करें, जैसे 10 वर्ष से लगाकर 16 वर्ष का बच्चा है, तो उसे कितने एम एल लगाया जाता है, तो दोनों जो एम्पूल है एक एक एम एल इंजेक्शन लिए जाएंगे। किसी बच्चे की उम्र 6 साल से लगाकर 10 साल की है तो zero point पाँच M L, zero point पाँच एम एल ली जाएगी। और अगर 6 वर्ष से छोटे बच्चे की उम्र है तो सिर्फ और सिर्फ डॉक्टर, पीडियाट्रिशियन जो डॉक्टर है उसकी सलाह पे ही दिया जाता है। और जो डोज मैंने बताई है, जो मिलीग्राम बताए हैं, ये थोड़े बहुत ऊपर नीचे हो सकते हैं, क्योंकि जो कंडीशन होती है पेशेंट की उसके अकॉर्डिंग डोज भी थोड़ी वेरिएशन हो जाती है। अगर बात करें किस रूट से लगाई जाती है तो इस इंजेक्शन को I am intramuscular तथा आई वी इंट्रावीनस दोनों ही प्रकार के रूट से लगाई जा सकती है। अगर फास्ट एक्शन चाहिए होता तो आई वी इंट्रावीनस रूट से इसको लगाते हैं। और इस इंजेक्शन का प्रयोग सिर्फ और सिर्फ डॉक्टर की सलाह पे ही करें, बिना डॉक्टर की सलाह इसका प्रयोग नहीं करें, क्योंकि कई बार ऐसा देखा गया है avil dexona injection भी किसी पेशेंट को रिएक्शन कर सकता है। बहुत ही रेयर चांस है, फिर भी हो सकता है। तो दोस्तों, ये सामान्य सी जानकारी मैंने एविल और dexona injection के बारे में बताई है। उम्मीद करता हूँ आपको वीडियो पसंद आया होगा। यदि वीडियो आपको पसंद आया तो इसको Like करें, ज़्यादा से ज़्यादा इसको share करें जो किसी और के भी काम आ सके। और अभी तक आपने अपने YouTube channel learn about medicine को subscribe नहीं किया तो नीचे दिए गए बटन को दबाकर जोर से subscribe कर दें और जो पास में बेल आइकन है इसे जरूर दबाएं, जो आने वाले वीडियो के सभी नोटिफिकेशन आपको मिल सके, मेरे सभी वीडियो आप मुफ्त में देख सकें। आप तो अपने दोस्त mohit dadhich के साथ देख रहे थे अपना YouTube channel learn about medicine. Thank you friends, take care and be careful medicine users.